अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम एक कहानी रिव्यू करने जा रहे हैं उन बच्चों के लिए जिनकी उम्र है चार से छः साल तक की। और इस कहानी के अंदर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है जो बुनियादी तौर पर एक इमेजिनेटिव कैरेक्टर है और ये कैरेक्टर बच्चों ने कभी नहीं देखा और मैंने भी कभी नहीं देखा। उसकी वजह यह है कि ये ऑलरेडी एक्सटिंक्ट हो चुका है। तो बच्चों को यहाँ पे एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग डिस्क्लेमर दिया हुआ है। कहानी का नाम है we don't eat our classmates. और what's a disclaimer written by the writer? Hey kids, you will never be eaten by a T-Rex, they are extinct, I promise. So आप बहुत सेफ होके अब इस कहानी को बगैर खौफ के पढ़ सकते हैं। So what is this story is about? Penelope Rex was nervous. It's not every day a little T-Rex starts school. And here is a Penelope mother. Then Penelope के जहन में कुछ सवालात आते हैं। वो सवालात क्या हैं अपने स्कूल जाने से पहले? So question number one, what are my classmates going to be like? क्या वो मेरे ही जैसे होंगे या डिफरेंट होंगे? Then will they be nice? How many teeth will they have? This was very very important. किसके लिए? टी रेक्स के लिए। Then Penelope की मदर उसको एक बहुत ही खूबसूरत सा बैग लेके देती हैं जिसके ऊपर पॉनीज बने हुए हैं। और इंटरेस्टिंग थिंग ये है कि ये पॉनीज पेनेलोपी के फेवरेट हैं। क्यों? Ponies were Penelope's favourite because ponies are delicious, जो कि हम नहीं खाते पर टी रेक्स तो खा सकता है। Then उसके फादर ने आ, उसके लिए बैग पैक किया जिसके अंदर हमारे पास 300 ट्यूना सैंडविचेस मौजूद हैं और आप देख सकते हैं कि एंड में उसके पास एप्पल जूस भी मौजूद है। Then वो दिन आ गया जब पेनेलोपी को स्कूल जाना पड़ा और वो अपने स्कूल के पहले दिन एंटर होती है अपने कमरे में। लेकिन a very surprising event actually occur. उसे बिल्कुल भी एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि जब वो अपनी क्लास में जाएगी तो सारे क्लास फेलोज बच्चे होंगे और बच्चे खाने में बड़े मज़ेदार होते हैं। हम्म सो वहीं से टीचर आती हैं और उसे कहती हैं कि आप अपने क्लासमेट्स को बिल्कुल नहीं खा सकते। So Penelope one by one तमाम क्लासमेट को वापस बाहर निकाल देती है, लेकिन सारे बच्चे डर जाते हैं और वो ये नहीं चाहते कि पेनेलोपी की फ्रेंड बने। She tried, लेकिन हर कोशिश में उसको बच्चों को देख के भूख लगना शुरू हो जाती है और जी चाहता है वो एक बच्चा खा जाए, लेकिन आ, कोई डर के मारे उसका दोस्त नहीं बनता और वो अपनी इस डिज़ायर को कंट्रोल नहीं कर सकती। जब ब्रेक होती है वो खेलने जाती है और बच्चे उसके साथ नहीं खेलते। सो what happened, जब वो अपने घर जाती है तो उसके फादर उससे पूछते हैं कि आज दिन कैसा गुजरा, और पेनेलोपी का दिन अच्छा नहीं गुजरा होता। और पेनेलोपी के फादर उसे कहते हैं कि इसका मतलब ये तो नहीं है कि तुम बच्चों को खा गई थी। सो पेनेलोपी सेड यस, क्योंकि वो बहुत मज़ेदार होते हैं। देन उसके फादर ने उसको समझाया कि आप अपने क्लासमेट्स को नहीं खा सकते।
Uh, that give Penelope a lot to think about कि हम क्यों नहीं खा सकते, क्योंकि वो हमसे डिफरेंट है, क्योंकि उनकी नीड्स डिफरेंट हैं, and we need to learn how to respect others, चाहे वो जितनी ही डिफरेंट हो, हम इकट्ठे रह रहे हैं, and we need to learn to respect each other. Then Penelope बहुत कंट्रोल करती है अगले दिन, but still she ate one child and then throw it, throw him out. तमाम बच्चे डर के मारे भाग जाते हैं और पेनेलोपी क्लास में बिल्कुल अकेले होती है, सिवाय इसके जिसका नाम है वॉल्टर और ये है गोल्ड फिश। तो पेनेलोपी से बातें कर रही होती है और कहती कि क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे? एंड गोल्ड फिश कहते हैं चॉप, उसकी उंगली को खा जाती है। और जैसे ही पेनेलोपी की उंगली को गोल्ड फिश खाती है, वैसे ही पेनेलोपी जोर की चीख मारती है और वो कहती है, eating my finger. Then what happened? तब उससे पता चलता है कि दूसरों को खाना क्यों गलत है और ये कैसा महसूस होता है जब आप किसी को अपना स्नैक बना लो। तो पेनेलोपी उसके बाद किसी से नहीं खाती और जब भी उसकी एपेटाइट होती है कि मैं किसी को खा लूँ बिकॉज ये बच्चा बहुत डिलिशियस लग रहा है, तो वो सबसे पहले किसको याद करती है? उस गोल्ड फिश को याद करती है कि कैसे उसने मुझे चॉप किया था। सो गोल्ड फिश क्या सोच रही होती है? Goldfish stares right back at her and licks his lips, क्योंकि गोल्ड फिश को लगता है कि टी रेक्स बहुत डिलिशियस होते हैं। सो, अब इस कहानी में क्या होता है कि हमारे पास जो गोल्ड फिश है वो गोल्ड फिश बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से सिर्फ और सिर्फ पेनेलोपी को देख रही होती है और लिक कर रही होती है, क्योंकि शायद उसे पेनेलोपी बहुत डिलिशियस लगती है और लगता है कि ये उसका अच्छा स्नैक हो सकता है। सो पेनेलोपी डर जाती है और फ़ौरन अपने दोस्तों के पास भागती है। सो स्टूडेंट्स, ये एक इंतहाई इंटरेस्टिंग कहानी है। पेनेलोपी एक फिक्टिशियस कैरेक्टर है, एक मिस्टीरियस और फनी कैरेक्टर है। स्टोरी इंतहाई कलरफुल और बच्चों की नेचर के मुताबिक एक इंतहाई इंटरेस्टिंग तरीके से पेश की गई है। और इसका मकसद क्या है कि हमें अपनी और दूसरों की बाउंड्रीज़ का ख्याल रखना है, उनकी केयर करनी है, उन्हें हम अपनी चीज़ों के लिए, अपने इंटरेस्ट के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। पर एक इंतहाई फ़नी और रिडिकुलस एंड जॉयफुल तरीके से ये बताई गई है। तो it is a best story you can share with the children. So अगली कहानी तक के लिए हम दोबारा मिलेंगे, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।